तो मैं झांसी से योगेंद्र पटेल आप सभी का FitterFighter चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं BHEL झांसी में टेक्नीशियन पद पर कार्यरत हूं। FitterFighter चैनल में सभी स्टूडेंट के लिए हम टेक्निकल क्वेश्चन अपलोड करते हैं, तो उन क्वेश्चन को आप पढ़ सकते हैं और कोई भी जो भी पेपर की तैयारी कर रहे हैं उस पेपर को आप पास कर सकते हैं। बस आप हमारे वीडियो को देखिए, ध्यान से देखिए और क्वेश्चन के मैं जो पॉइंट बताता हूं उन पॉइंट को ध्यान से समझिए। लिखा है रिवेट एक अर्धस्थायी फास्टनर है, तो ये भी अपने आप में एक क्वेश्चन है कि रिवेट किस प्रकार का फास्टनर होता है। तो रिवेट एक सेमी परमानेंट फास्टनर होता है, अर्धस्थायी फास्टनर होता है। तो इससे कहाँ प्रयोग करना चाहिए, यानी रिवेट का उपयोग कहाँ पर किया जाता है। तो इंग्लिश वाले चाहें तो अपना इंग्लिश पढ़ करके कर सकते हैं। Rivet is a semi permanent fastener, so where should we use it, यानी रिवेट को हम कहाँ पर यूज करेंगे, जहाँ ब्रेजिंग ना लगे, जहाँ वेल्डिंग ना लगे, हीटिंग डिस्टॉर्शन को बचाना हो, ऑल। तो इसलिए इसके right answer, fourth answer right answer हो जाएगा। क्यों, इसकी वजह मैं बताता हूँ। क्योंकि कभी भी आप क्वेश्चन करें तो उसका आंसर तो सब रट सकते हैं, तो जब रटते हैं तो वो आंसर जल्दी से भूल जाता है। हमें उस क्वेश्चन का आंसर मालूम है लेकिन क्यों है, तो ये क्यों हमें करना है। किसी भी क्वेश्चन में क्यों करोगे आपको आंसर अधिक समय तक ध्यान रहेगा और समझ में आएगा। ब्रेजिंग ना लगे, कई जगह ऐसी होती हैं कि जहाँ पर हम ब्रेजिंग लगाते हैं, अर्थात जब हीट करते हैं तो हमारी जॉब पर इफेक्ट होता है और हीट से हमारा जॉब ख़राब हो सकता है, तो वहाँ पर हम ब्रेजिंग ना करके वहाँ रिवेट लगा देते हैं, जो पहले ऑप्शन है। जहाँ वेल्डिंग ना लगे, वेल्डिंग से तो और ज़्यादा टेम्परेचर आता है, जहाँ तक कि वेल्डिंग में 3300 डिग्री टेम्परेचर होता है, 3300 डिग्री सी, जो ब्रेजिंग से कई गुना अधिक होता है, तो हम वहाँ पर वेल्डिंग भी नहीं कर सकते हैं जहाँ पर हमें रिवेट लगानी है। तीसरे नंबर पर जो दिया है हीटिंग डिस्टॉर्शन। हीटिंग डिस्टॉर्शन क्या होता है, जब कोई धातु गर्म होती है तो उसमें कुछ अंदर से स्ट्रेस आ जाता है। तो कई जॉब ऐसी होती है जिसमें हमें स्ट्रेस से हानि होती है, इसलिए हम उसको गर्म नहीं करते हैं, तो ये तीनों विधियाँ यूज नहीं होती हैं, तो वहाँ पर हम रिवेट का उपयोग कर लेते हैं। तो इसलिए हमारे ऑल आंसर राइट आंसर हो जाएगा कि इन सभी कारणों से हमें रिवेट का उपयोग करना है, इन तीनों कामों का उपयोग वहाँ नहीं करना है। निम्नलिखित में रिवेट की धातु नहीं है। अब इस क्वेश्चन में हमें ये ध्यान रखना है कि धातु नहीं है, तो नहीं वाले क्वेश्चन को हमें हाँ करके देखना है। जो जो हाँ वाले होंगे वो ऑप्शन हम आउट कर देंगे इस क्वेश्चन से। पहला है माइल्ड स्टील, ये तो है, रॉट आयरन ये भी है, कॉपर ये भी है, तो कोई भी इसमें ऐसा मेटल नहीं है जो धातु ना हो, इसलिए इसका फोर्थ आंसर राइट आंसर हो जाएगा। इसमें तीनों मेटल जो है इनसे रिवेट बनाई जाती है और इसमें कोई भी आंसर ऐसा नहीं है जिससे रिवेट, जैसे इसमें लिख दिया जाता है मान लीजिए हाई कार्बन स्टील, तो हाई कार्बन स्टील की या हाई स्पीड स्टील की रिवेट नहीं बनती है, लेकिन ये ऑप्शन इसमें है नहीं, इसलिए हम कोई नहीं इसका आंसर लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड क्वेश्चन है, रिवेट का साइज किसके व्यास से लिया जाता है? जो हमारा रिवेट होता है इसका साइज हम कैसे लेते हैं, किसका व्यास से लेते हैं, तो व्यास के बारे में डाया के बारे में बताना है। ये रिवेट अब मैंने साइड में ऐड करके दिखा दिया आपको कि हेड ऊपर का होता है, बीच की बॉडी होती है, इसे हम सेंक भी कहते हैं, जिसमें बॉडी लिखा है इसको हम सेंक भी कह सकते हैं, सेंक बॉडी। और ये नीचे जो होता है टेल होता है। तो इसमें देखना है किसका व्यास, तो हेड का व्यास, तो हेड के व्यास से कभी नहीं लिया जाता है। सेंक के व्यास से, तो इसका आंसर है सेंक के व्यास से, इसका सेकेंड आंसर राइट आंसर हो जाएगा। टेल के व्यास, टेल का व्यास होगा नहीं क्योंकि ये टेपर रहेगा, तो टेपर में हम व्यास को नहीं ले सकते क्योंकि ऊपर ज़्यादा है नीचे कम है। पूरी लंबाई, तो लंबाई तो अलग ही हो गया ये आंसर क्योंकि ये व्यास पूछा गया। अब सेंक के व्यास से ही क्यों लिया जाता है, आपको हर क्वेश्चन में क्यों करना है, क्यों लिया जाता है, क्योंकि जब हम किसी जॉब में इस रिवेट को लगाते हैं, डालते हैं, तो रिवेट जो हम जॉब में होल करते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने ये जॉब बनाया है चौकोर जॉब, इस जॉब में मैंने होल किया है, तो इस होल में इसकी सेंक जाएगी, ये सेंक जाएगी, बीच का हिस्सा जाएगा, तो हम इसी सेंक के हिसाब से ही जॉब में होल करेंगे। तो इसीलिए जॉब में हम होल करेंगे सेंक के हिसाब से, तो रिवेट का साइज भी हमें किससे लेना चाहिए, सेंक के व्यास से लेना चाहिए। इसीलिए रिवेट का साइज सेंक के व्यास से लिया जाता है, ताकि जॉब में होल करने में हमें कोई भी परेशानी और कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। फोर्थ क्वेश्चन है, सीट का कौन सा जॉइंट है, हमें सीट का जॉइंट बताना है इसमें कि सीट कई तरीके से जोड़ी जाती है, तो इसमें मैं आपको बढ़िया सीट ट्रिक बता देता हूँ। ये सीटें जो एक दूसरे के ऊपर तर के ऊपर रखी हुई हैं, और जब कोई सीट तर के ऊपर रखी जाती है तो उसे हम लैप जॉइंट कहते हैं। अब लैप जॉइंट में आप देख लीजिए, इसमें पहला और दूसरा दो लैप जॉइंट दिए गए हैं, नीचे का भी लैप जॉइंट है, चौथे वाला का जो आंसर है वो लैप जॉइंट नहीं है, बट जॉइंट है, तो ये तो मैं अलग कर देता हूँ। अब तीन लैप जॉइंट में आप देखिए इसमें रिबटें जो है डबल लगी हुई हैं, अगल बगल में ऐसे रिबटें लगी हुई हैं, तो ये डबल रिबटेड है। तो देख लीजिए इसमें डबल रिप्टेड की जगह ये मीनिंग डिस्टर्ब हो गया, इधर रिप्टेड होना चाहिए। तो इसका आंसर जो है सेकंड आंसर राइट आंसर हो जाएगा, बी आंसर राइट आंसर होगा, क्योंकि डबल रिप्टेड लैप जॉइंट, ये डबल रिप्टेड लगी हुई हैं। यदि एक रिवेट लगी होती तो हम उसे सिंगल रिप्टेड बोलते, और दो रिवेट लगी इसलिए हम इसे डबल रिप्टेड बोलेंगे। तो इस तरीके से हम किसी भी जॉइंट को पहचान सकते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है, किसी चीज़ की एक एज से एक एज सटाकर, एज से एज सटाकर लगने वाले जॉइंट को क्या कहते हैं? तो अभी अभी मैंने जो बताया है उसमें एक सीट दूसरी सीट के ऊपर रखी हुई थी, इसमें एक एज जे है, एक एज जे है, तो इसमें सटाया नहीं गया, इसीलिए ये वाला जो जॉइंट था वो लेफ्ट जॉइंट था, अभी मैंने फोर्थ नंबर के क्वेश्चन में बताया। लेकिन इस क्वेश्चन में जो फिफ्थ क्वेश्चन है इसमें हमें ए से ए सटाना है, तो जब हमारी सीटों के ए से ए सटते हैं तो इस जॉइंट को लेफ्ट जॉइंट नहीं करते हैं, इसको कहते हैं बट जॉइंट। तो इसका सेकंड आंसर राइट आंसर हो जाएगा बट जॉइंट, क्योंकि बट जॉइंट जो है इसमें ए से ए टकरा रही है, इसे हम टक्कर जोड़ या बट जॉइंट के नाम से जानते हैं। जब तर के ऊपर रखी जाती है तो उसे हम लैप जॉइंट कहते हैं। लैप जॉइंट में फेस से फेस टकराता है, देखिए इसमें ध्यान से देख लीजिए, फेस से फेस टकराएगा, ये फेस से फेस, तो ये लैप जॉइंट हो जाता है। ए से ए टकराता है तो उसे हम बोलते हैं बट जॉइंट। एक क्वेश्चन आपको किताबों में नहीं मिलेगा, आपको ध्यान से समझना है, कभी भी ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि फेस से फेस टकराने में सीट का कौन सा जॉइंट बनता है, तो लेफ्ट जॉइंट बनता है, और ए से ए टकराने में बट जॉइंट बनता है।
ये हमारा जो चित्र बना हुआ है इससे हमें बताना है कि ये कौन सा नट है। तो ये नट जो होता है इससे हम जब लगाते हैं तो हमारा बोल्ट लॉक हो जाता है। तो देख लीजिए इसमें डोम नट तो है नहीं, इसको हम इस तरीके से करते हैं कि कौन सा नट इसमें चित्र में दिखा है। तो पहला नंबर का हम डोम नट जानते हैं, जिस नट के ऊपर ऐसी गुम्बद टाइप की बनी होती है उसे डोम नट कहते हैं, इसलिए है नहीं। बिंग नट, बिंग नट में ऐसी पंखुड़ी टाइप की बनी होती है जो हेक्सा ब्लेड में होता है। स्पीड नट और फ्लाई नट, तो है हम बिंग नट को ही फ्लाई नट कहते हैं, तो फोर्थ भी नहीं होगा। तो इसका आंसर क्या बचा, थर्ड आंसर राइट आंसर होगा स्पीड नट, क्योंकि इसके द्वारा जल्दी से इसको हम कस सकते हैं और बोल्ट को बिना किसी लॉकिंग डिवाइस की मदद से इसी स्पीड नट से हमारा बोल्ट जो है लॉक हो जाता है और खुलता नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, खोखली रिवेट को क्या कहते हैं? खोखली रिवेट जो होती है उसे हम पॉप रिवेट कहते हैं, क्योंकि पॉप रिवेट का मैं ट्रिक आपको बता देता हूं। तो इसका जो थर्ड आंसर राइट आंसर हो जाएगा पॉप रिवेट, जो मैंने इस साइड में एक चित्र दिखाया है और इसके बाद मैं एक पॉप रिवेट का एक वीडियो भी आपको दिखा दूंगा जिससे आप समझ जाओगे कि ये रिवेटिंग किस तरीके से होती है। अब मैं इसको पहचानने के लिए बता देता हूँ, जब किसी बांस की लकड़ी को खरीदा जाता है तो ये बांस की लकड़ी जो रहती है 20 से 20 से खोखली रहती है, तो उसको हम शुद्ध भाषा में बोलते हैं कि पोली रहती है। तो जो पोली वाली चीज़ को होती है तो पास से पोला आ रहा है, पोरोसिटी, पोरोसिटी वेल्डिंग में पोरोसिटी भी होता है, तो जो खोखली वेल्डिंग होती है उसे पोरोसिटी कहते हैं। तो पोरोसिटी पॉप से रिलेटेड है, इसलिए हम पॉप रिविट समझ जाएंगे। और हम जो देसी भाषा में पोला भी बोलते हैं, जो अंदर से खोखला होता है कोई चीज़ उसे पोला या पोरोसिटी कहते हैं। तो पॉप रिविट एक खोखली रिविट होती है, जो चित्र में आप देख सकते हैं बीच में खोखला है, और आप इस वीडियो में भी देख लीजिए, इससे भी आपको समझ।
ये पॉप रिवेट है, इसमें एक तरफ बासर लगा हुआ है। जिस तरीके से हमने ये लगाया रिवेट को, वो हम ये खींचेंगे तो नीचे जो बासर लगा है वो हेड बना देगा। देखिए ऐसा खींचा तो हेड बन गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिप निर्माण में किस रिविट का प्रयोग किया जाता है? जो हमारा बड़े बड़े जहाज बनते हैं तो उसमें हम स्नैप हेड रिविट का उपयोग करते हैं। ये चित्र में नेक्स्ट स्लाइड में चित्र है, इससे आप देख लीजिए, ये और रिविटें इसमें उपयोग नहीं होती हैं। ये चित्र में मैंने शिप की बॉडी का एक चित्र आपको दिखाने के लिए ऐड किया है। तो इसमें देखिए जो रिविट इस तरीके की रिविट रहती है ऐसी, इस रिविट को हम स्नैप हेड रिविट कहते हैं। ये रिविट सारी की सारी रिविटें जो होती हैं देखिए लगी हुई हैं, ये शिप की बॉडी मैंने आपको दिखाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाइन्थ क्वेश्चन, निम्न चित्र में रिविट स्नैप पहचानो। इसमें मैंने रिविटिंग करने के टूल बनाए हैं, तो इसमें चार टूल मैंने आपको बना के दिखाए हैं। सबसे पहले नंबर पे एक बना हुआ है और दूसरे नंबर पे और तीसरे नंबर पे है, एक चौथे नंबर पे। तो इसमें सबसे पहले हमें पहले और दूसरे में डिफरेंस समझना पड़ेगा। कई लोग इसको एक साथ समझ रहे होंगे, लेकिन देखिए इसमें स्लॉट मैं दिखा देता हूँ। एक में गहरा स्लॉट है इस तरीके से और एक में कम गहरा स्लॉट है, इसे राउंड स्लॉट है। देख लीजिए इसमें बीच में इस तरीके का राउंड स्लॉट है। तो पहला वाला जो होता है इसे हम रिविट सेट कहते हैं, दूसरे नंबर वाले को रिविट स्नैप कहते हैं। तो इसका right answer B answer right answer होगा। ये ऐसा हाफ राउंड शेप में क्यों बनाया जाता है इस तरीके से? ये रिविट के हेड को अंतिम रूप देने के लिए इसको ऊपर से लगा करके वो हथौड़े से ठोक देते हैं, तो ये रिविट स्नैप का प्रयोग करते हैं हम हेड को अंतिम रूप देने के लिए। अब मैं पहले चित्र को बता देता हूँ।
जो पहला चित्र है इसमें इस तरीके का स्लॉट बना हुआ है, इस तरीके का। तो इस स्लॉट से क्या होते हैं, जब हम इसको रिविट को डालते हैं तो ऊपर से सीट को दबाने के लिए हम रिविट सेट का उपयोग करते हैं। इसके बाद ये ड्रिफ्ट है जो तीसरे नंबर पर बनी हुई है, और चौथे नंबर पर कॉकिंग टूल होता है। कॉकिंग टूल को आप कैसे समझेंगे? कॉकिंग मतलब कौआ समझो, कौआ की नोक जो रहती है वो पतली रहती है इस तरीके से, तो इसकी नोक भी पतली है, इसलिए जो कॉकिंग टूल रहता है, एक फुलरिंग टूल होता है वो चौड़ा होता है, फूला हुआ रहता है, तो फूला हुआ रहता है फुलरिंग टूल, और कौए की नोक की तरह होता है वो कॉकिंग टूल होता है। रिवेट स्नैप होता है, ये हेड को अंतिम रूप देता है, जो मैं जिस इस क्वेश्चन का आंसर है जो बी ऑप्शन में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं। नेक्स्ट 10वां क्वेश्चन है, रिविट सेट की सेंक 20 से कटी, जिस रिविट की सेंक 20 से कटी हुई होती है उसे हम क्या कहते हैं? आप लोगों ने कई रिविटें ऐसी देखी होंगी सीधी सीधी इस तरीके से सॉलिड रहती हैं, लेकिन एक रिविट ऐसी होती है बीच में कट रहता है। देखिए इसमें ये बीच में कट है, तो इस रिविट को क्या कहते हैं, कहाँ पर लगाते हैं? तो इस रिविट को हम बोलते हैं स्टीम टैंक रिविट। तो ये तो होगा नहीं स्टीम टैंक, क्योंकि स्टीम में हमारी स्नैप हेड रिविट लगती है। पॉप रिविट अभी अभी मैंने बता दी जो खोखली रिविट होती है, तो इसका आंसर होगा बफर कैटेड रिविट। जब भी आप अधिक अच्छी तैयारी करोगे तो आपको जिस तरीके से मैं क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ कि ए आंसर नहीं होगा, सी आंसर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि हमें इसके बारे में मालूम है, इसलिए कौन सा आंसर होगा इसका? सेकेंड आंसर राइट आंसर होगा। अभी कैसी होती है मैं बता देता हूँ। जिस तरीके से हमारे जो बेल्ट रहते हैं, चमड़े के बेल्ट, उनमें एक उसको पिन को लॉक करने के लिए छोटे छोटे से एल्युमिनियम की रिबिट लगाई जाती है, या फिर जूतों में लेस डालने के लिए छोटे छोटे से एल्युमिनियम के रिबिट लगे होते हैं। तो इस तरीके से चमड़े में इस तरीके की रिबिट या किसी कपड़े में कोई होल बनाना है तो उसके लिए करते हैं। जब ये इसको हम ऊपर से लगा देते हैं, इनको ऐसे मोड़ देते हैं तो इस तरीके से मुड़ जाते हैं। तो इसका उपयोग ऐसी जगह पर करते हैं जैसे चमड़ा हो, कपड़ा हो या कोई प्लास्टिक की कोई आइटम है, तो उसमें इस तरीके का रिबिट का उपयोग करते हैं हम। इसे हम बफर कैटेड रिबिट कहते हैं। कॉकिंग और फुलरिंग टूल का एंगल कितना होता है? तो कॉकिंग और फुलरिंग टूल जो होती है इन दोनों का एंगल 80 डिग्री होता है। ये आप आंसर याद कर लीजिए, 80 डिग्री के कोण में कॉकिंग और फुलरिंग टूल का एंगल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में पॉप रिविटर पहचानो। हमें इसमें रिविटर को पहचानना है कि कौन सा पॉप रिविटर है जो खोखली रिविट की रिविटिंग करता है। तो इसका फर्स्ट आंसर राइट आंसर होगा, ये पॉप रिविटर है। और दूसरे नंबर पे हैंड रिविटर है, और तीसरे नंबर पे जो बनी हुई है ड्रिलिंग मशीन बनी हुई है। तो पॉप रिविटर का मैं जो वीडियो एक दिखा रहा हूँ आपको, उससे आप समझ जाओ किस तरीके से काम
ये पॉप रिवेट है और इसमें हम पॉप रिवेटर का उपयोग करेंगे। जैसे रिवेट डाली हमने, अब हम पॉप रिवेटर का यूज करेंगे जो हम क्वेश्चन में दिखा रहे थे। ये पॉप रिवेटर है, ये खींच दिया उसने और ये हेड बन गया।
काम करता है।
नेक्स्ट है 13 क्वेश्चन, रिविटिंग करने में रिविट का पिच क्या रखा जाता है। रिविटिंग जो हम करते हैं, जैसे मान लीजिए ये सीटें हैं लैप जॉइंट में तर के ऊपर रखी हुई हैं, अब इसमें हमें रिविटें लगानी है तो एक रिविट इधर लगाई, एक रिविट इधर लगाई, एक रिविट इधर लगाई, इस तरीके से हम रिविट लगाते हैं। तो एक रिविट के सेंटर से दूसरे रिविट के सेंटर के बीच की जो दूरी होती है इसे हम पिच कहते हैं। ये पी की वैल्यू होती है। तो ये पी की वैल्यू कितनी होती है, तो कि पी की वैल्यू 3D रखी जाती है। तो फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाएगा। 3D से कम रखोगे तो क्या होगा, ये दोनों सीटों, दोनों जो होल हैं, ये दोनों होल एक दूसरे से फटकर मिल जाएंगे। इस फटने को गुण को हम जो कहते हैं इसे टीयरिंग कहते हैं। और जब बीच से फूल जाता है तो इसे हम गैपिंग कहते हैं। अगर दूर दूर होल करोगे तो इसमें हमारा बीच से हमारा सीट फूल जाएगी, तो उसे हम गैपिंग भी कह सकते हैं, क्योंकि सीट के बीच में गैप आ जाएगा। इसलिए रिबिटों के बीच का जो पिच होता है वो स्टैंडर्ड 3D होता है। 1.5D और ये 6 √0.6 √T क्या लिखा हुआ है ये सारा बता देता हूँ। ये लैपिंग है तर के ऊपर हमने सीट को रखा है सिंगल में, तो इसमें 3D होती है और डबल में 6D होती है, जो चौथे नंबर पर 0.6 √T जो होती है ये mm में जो है रिबिट का व्यास निकालने का सूत्र होता है, जो मैं नेक्स्ट क्वेश्चन में बताऊंगा आपको, नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा उसमें बता दूंगा। इसके बाद 1.5 × D है, ये है जब हम रिबिटिंग करते हैं तो सीट के किनारे से रिबिट कितनी दूर पर हमें लगानी है। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे ये कोई सीट है और ये रिबिट हम लगा रहे हैं, तो ये रिबिट जो है सीट के किनारे से कितनी दूर पर लगाना है, तो ये 1.5D रखी जाती है। तो ये भी एक आंसर है, लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर 3D होगा। एक रिबिट से दूसरे रिबिट के बीच की दूरी 3D होता है, और ये कई बार UP, RVUNL या ORDINACE या कई एग्जामों में हमेशा आती रहती है, इसलिए आप इस पर गौर कीजिए और समझिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं 14 क्वेश्चन। इसमें एक रिबिट का स्पेसिफिकेशन दिया गया है, स्नैप हेड रिबिट MS 16x70 IS, ये सारा लिखा हुआ है। तो स्नैप हेड रिबिट का मतलब है ये हेड रिबिट इस तरीके की है और माइल्ड स्टील की ये बनी हुई है, क्योंकि इसमें माइल्ड स्टील लिखा हुआ है। 16 16 इसकी सेंक का व्यास है और ये 70 है, ये इसकी लंबाई है, 70 mm इसकी क्या होती है, ये लंबाई होती है। तो देखिए दो सेकेंड आंसर में राइट आंसर दिया है लंबाई, तो ये लंबाई को दर्शा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में मैंने आपको दिखाने की कोशिश की है कि ये रिबिटों को किस तरीके से लगाया जाता है और किस तरीके से इसका पिच होता है। तो इसमें देख लीजिए, एक रिबिट के दूसरे रिबिट के बीच की दूरी को इसको हम पिच कहते हैं, और इस तरीके से प्लेटों को उतर के ऊपर रख के रिबिट लगाई जाती है। 15 क्वेश्चन, 2 मिलीमीटर की रिबिट लगाने के लिए हमें कितना होल करना पड़ेगा। तो जब भी हम किसी सीट में रिबिट लगाते हैं तो पहले हमें होल करना पड़ता है। तो यदि हमारी रिबिट 2 mm की है, मान लीजिए अगर हम 2 mm का होल कर देंगे तो हमारी रिबिट टाइट जाएगी, इसलिए थोड़ा सा बड़ा करना पड़ेगा। तो लगभग हमें 2.2 mm करना पड़ेगा। 0.2 mm का अलाउंस रखा जाता है लगभग 10 mm तक की रिबिट के लिए, और बड़ी रिबिट आएगी तो 0.3 और 0.4 mm का अलाउंस इसमें रखा जाता है। 2 mm से 10 mm के लिए 0.2, तो हम इसमें जो रिबिट जो होल करेंगे हम वो 2.2 mm का इसमें हम होल करेंगे, तो हमारी 2 mm की रिबिट आसानी से इसके अंदर चली जाएगी।
16 क्वेश्चन, गोल सिरे वाले रिविट की लंबाई का सूत्र है। तो गोल सिरे वाली रिविट की लंबाई किस तरीके से हम सीट की मोटाई के अनुसार फाइंड करते हैं वो सूत्र मैं आपको समझा देता हूँ। जब हम दो सीटों को तर के ऊपर इस तरीके से मान लीजिए रख दिए, इन दोनों सीटों की मोटाई जो थिकनेस है मान लीजिए कि इसका जो है थिकनेस दोनों टोटल दोनों की थिकनेस मिला के, सीटों की थिकनेस मिला के मान लीजिए हो गई T mm हो गई, T 2-3 mm भी हो सकती, 5-5 mm भी हो सकती, लेकिन हमने दोनों की थिकनेस T मान ली। तो इसमें जब हम इसको होल कर दिए, अब हमें इसमें रिवेट डालना है, तो हम रिवेट इस तरीके से जो हमारा हेड रहता है, हेड मान लीजिए ये है, अब नीचे रिवेट को आर पार निकालना है और हेड बनाने के लिए भी हमें निकालना है इस तरीके से। तो हमारी रिवेट जो है, जो टी लिखा मैंने, इस टी से बड़ी होना चाहिए क्योंकि हमें दूसरे सिरे पर हेड भी इसका बनाना है। तो इसके लिए एल जो रिवेट की लंबाई होती है टी प्लस हेड बनाने के लिए जो अलाउंस होता है उसको हमें ऐड करना पड़ता है, जो नीचे मैंने रिवेट को आर पार लंबा निकाला एकदम। तो जो स्नैप हेड रिवेट के लिए होती है उसमें 1.5 गुना रखा जाता है। कितना अलाउंस रखा जाता है? 1.5 गुना, तो 1.5 इंटू डी, रिवेट के व्यास का 1.5 गुना, क्योंकि रिवेट का हेड हमें बनाना है। ये रिवेट खैर मैंने उल्टी डाल दी है अभी दोस्त, आपको रिवेट जो है नीचे से डालना पड़ती है तो हेड ऊपर बनाने में आसानी रहती है। तो उसको आप सीखिए कि रिवेट को नीचे से डालना है, लेकिन रिवेट दोनों सीट की मोटाई से ऊपर निकलना चाहिए क्योंकि हमें हेड बनाने के लिए भी रिवेट चाहिए। तो इसका आंसर जो होगा फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाएगा एल बराबर T plus 1.5 into D. जो दूसरा आंसर लिखा हुआ है ये काउंटर सिंक हेड रिवेट के लिए लिखा हुआ है 2 नंबर पे, और तीसरे नंबर पे लिखा हुआ है जी 1.0 इंटू टी। ये जो हमारी और रिवेट होती हैं, जैसे मान लीजिए फ्लैट हेड रिवेट, उसके लिए अलाउंस हो जाए तीसरे नंबर पे, और चौथा आंसर कोई आंसर नहीं होगा। तो इस तरीके से हम अभी नेक्स्ट क्वेश्चन करने वाले हैं, उसमें हम रिवेट की लंबाई को फाइंड करेंगे, तो उसमें ये फॉर्मूला हमारा काम आएगा। देखिए जैसे रिवेट की लंबाई हमें निकालना है तो हम रिवेट की लंबाई कैसे निकालेंगे, ये सारा कुछ दिया है। देखिए दो प्लेटें हैं, पहली प्लेट की जो मोटाई है वो देख लीजिए आप 12.5 mm है, दूसरी प्लेट की मोटाई भी 12.5 mm है, और इसमें जो रिवेट लग रही है वो 3 mm मोटी रिवेट लग रही है। तो और रिवेट कौन सी है देखिए हेड से हम समझ जाएंगे, स्नैप हेड रिवेट है, और रिवेट नीचे से लगी हुई है। जो मैंने आपको बताया था कि रिवेट हमेशा नीचे से लगाई जाती है, और नीचे जो है डोली, एक डोली है, ये डोली होती है, इसे हम डोली बोलते हैं, जो नीचे हेड को सपोर्ट कर रही है, जिसे मैं दिखा देता हूँ अच्छे से आपको। ये नीचे जो लगा हुआ है ये डोली है, क्योंकि हेड हमारा ख़राब नहीं होना चाहिए। यदि हम हेड को किसी हार्ड प्लेस पर या फ्लैट सतह पर रख देंगे तो हमारा जो नीचे से हेड है ये चपटा हो जाएगा और हमारा हेड ख़राब हो जाएगा। तो डोली, जिस तरीके से शादी में एक डोली का यूज करते हैं हम बहू को ले जाने के लिए, क्योंकि दिक्कत नहीं होना चाहिए, उसी तरीके से हमें रिवेट के हेड को बचाने के लिए नीचे डोली लगाना पड़ता है। इसे हम डोली कहते हैं। इसमें हेड के आकार का शेप होता है, जिस तरह की रिवेट होती है। अब खैर हमारा ये क्वेश्चन है कि हमें इसकी लंबाई निकालना है, तो अभी अभी मैंने सूत्र बताया था स्नैप हेड रिवेट के लिए एल बराबर T plus 1.5 into D, अब हम देख लेते हैं टी कितना है, हमारी थिकनेस मिला के दोनों थिकनेस कितनी है, तो हमारी दोनों थिकनेस होगी कितनी, 12 24 1 25, 25 हो गया मिला के, तो 25 हमारा ये हो जाएगा प्लस 1.5 गुना हमें करना डाया का, तो डाया कितना है तो 3 3 का हम इधर गुणा करेंगे तो हमारा 4.5 ये आ जाएगा, तो दोनों का मिला के हमारा 29.5 हो जाएगा। तो 29.5 ये आंसर में दिया, इसलिए इसका आंसर हमारा फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाएगा। और मैं दोस्त आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि आप किसी भी एग्जाम में यदि इसी तरीके से हल करोगे तो आपको नंबर मिलेगा, कोई आपके नंबर काट नहीं सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं। ये क्वेश्चन भी रिवेट की लंबाई निकालने का है, लेकिन इसमें काउंटर सिंक हेड हमें बनाना है। देखिए ऊपर ये हमारी काउंटर सिंकिंग की हुई है इस तरीके से, इसका नीचे का हेड आपको स्नैप हेड दिख रहा होगा, लेकिन इसमें रिवेट का ऊपर जो हेड बनाना है वो हमें काउंटर सिंक बनाना है। तो काउंटर सिंक के लिए जो सूत्र होता है L बराबर T plus 0.6 into D ये होता है। अब हम लगाते हैं इसमें 12.5 12.5 है तो 25, तो ये फिर से दोनों की थिकनेस हो गई, लेकिन हमारी रिवेट जो है आर पार ऊपर निकलना चाहिए हेड बनाने के लिए, तो हम डी की जगह रखेंगे, इसमें डी की वैल्यू 3 mm है, 3 का हम इधर गुणा करेंगे तो 1.8 हो जाएगा, तो हमारा आंसर आएगा 26.8। तो इसका बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा 26.8। ये भी क्वेश्चन आ सकता है। अब हमें कैसे ध्यान रखना है कि स्नैप हेड रिवेट है, काउंटर सिंक हेड रिवेट, ये हेड हम बना रहे हैं। देखिए इसमें हमारा कोनिकल हेड बन रहा है ऊपर, हम दूसरा पहला वाला क्वेश्चन आपको दिखा देते हैं। इसमें देखिए, इसमें जो हमारा हेड बन रहा था ये राउंड हेड बन रहा था, देखिए इसमें ऐसे। तो स्नैप हेड रिवेट में हमें 1.5 गुना वाला सूत्र लगाना है और इसमें काउंटर सिंक वाले में 0.6 इंटू डी वाला सूत्र लगाना है। ये दोनों सूत्र याद कर लीजिए, रट लीजिए बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं 19 क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में जो है हमें रिवेट का व्यास पूछा गया है कि ये दो प्लेटें हैं, 18-18 mm की दो प्लेटें हैं, तो इसमें हमारी कितनी मोटी रिवेट लगेगी, mm में है ये। तो मैं पिछले वीडियो में बताया था कि ये किस तरीके से हम व्यास को फाइंड करते हैं। तो यदि हमारी mm में वैल्यू रहती है तो इसका आंसर रहता है 0.6 अंडर रूट टी। इससे हम रिवेट का व्यास निकाल सकते हैं यदि mm में वैल्यू है। तो 0.6 इंटू अंडर रूट के अंदर हम 36 रखेंगे, क्योंकि 18 18 मोटाई दोनों की मिल जाएगी, 36 का 6 आ जाएगा और 6 का हम 36 का स्क्वायर रूट आएगा 6, और 6 का इसमें हम गुणा करेंगे, 6 का जब हम इसमें गुणा करेंगे, क्योंकि रूट हटाओगे तो 36 का 6 आ जाएगा, तो 0.6 इंटू 6 होगा, तो 6 6 36, तो 3.6 mm आंसर आ जाएगा। तो इसमें शायद पॉइंट नहीं रखा है डी वाले में, तो इसका डी आंसर 3.6 mm की रिवेट लगेगी, तो इस डी की वैल्यू हो जाएगी 3.6 mm। और मैं यदि ये आंसर सेंटीमीटर में दिया है तो 1.2 अंडर रूट टी लगेगा, और यदि इंच में दिया है तो 1.9 अंडर रूट टी काम करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं। देखिए इसमें वही क्वेश्चन लिखा है कि रिवेट का व्यास हम किस सूत्र से फाइंड कर सकते हैं, तो ये mm में लिखा d बराबर 0.6 अंडर रूट टी, यदि सेंटीमीटर में प्लेटों की थिकनेस है तो 1.2 अंडर रूट टी, यदि इंच में दिया है तो d बराबर 1.9 अंडर रूट टी। इसलिए इसका ऑल आंसर राइट आंसर हो सकता है कि रिवेट का व्यास निकालने के सूत्र है, लेकिन यदि इसमें एम के सिस्टम बोल देगा तो इसका हमें आंसर फिर mm में लगाना पड़ेगा, लेकिन इसके सारे सूत्र सही है रिवेट की व्यास निकालने के, तो ऑल आंसर राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्त वीडियो देखने के लिए thank you. इसी तरीके से आप हमारे वीडियो देखते रहिए, समझते रहिए और हमारे चैनल fitter fighter को आप सब्सक्राइब कीजिए, और यदि आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो हमारे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। आज के लिए इतना ही, ओके बाय बाय।